क्या आपको पता है कि मशली खाने के बाद दूर पीने पर क्या होता है आपने अक्सर सुना होगा और आपके घर के बड़े बुजर्ब मशली खाने के बाद दूर या दही का सेवन करने के लिए मना करते हैं ऐसा माना जाता है कि मचली के बाद इन चीजों का सेवन करने से त्वचा पर सफेद धब्बे बढ़ जाते हैं लेकिन क्या इस बाद के पीछे कोई scientific reason है अगर आप dietitian और doctors की बात माने तो ऐसा कोई scientific experiment और proof अभी तक मौजूद नहीं है जो ये साबित करें कि दूर दोर मचली एक साथ खाना लुकसान दे रहता है ये सिर्फ एक मिठक है ऐसे कई आधनिक recipe और खान पान की आदिते हैं जो ये साबित करती है कि मचली और दही एक साथ खाने से किसी भी प्रकार की allergy या त्वचा रोप होने का खत्रा नहीं रहता त्वचा पर सभेता शरीड के किसी हिस्से या पूरे शरीड में fungal infection या pigment forming cells melanocytes के नश्ट होने से होता है मचली और दूर मिलकर इस तरह की कोई समस्या पैदा नहीं करते अलांकि अगर आपको lactose से समस्या है या किसी प्रकार की मचली से कोई allergy है तो आपको उल्टी, खुजली या पेट में दर्द हो सकता है ये इन दोनों के साथ लेने या अलग-अलग लेने से भी हो सकता है कई पारंपल्क मचली की डिस ऐसी होती है जिन में दही का इस्तेमाल किया जाता है जो की दूर सही बना होता है continental food में भी बड़ी माकरा में मचली के साथ क्रीम मिलाकर डिस तयार की जाती है अगर मचली बनानी में तीखे मसाले का इस्तेमाल किया गया है तो उसके बाद दूर पीने से आपको पाचन संबजी समस्या हो सकती है लेकिन द्वचा पर सफे धबे नहीं पड़ते अगर आगे से यही मिठक सुनने को मिले तो उस पर जकीन ना करे और अपनी फिश वाली डिस्का मज़ा जरूर है अगर जरूर हो सकती है